Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 24th of January 2024. तो गाइस आज है तारीख 24 जनवरी 2024 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को, कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है विलिंगडन आइलैंड को कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2012 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, the Nagara, Dravida and Vesara, ये तीनों चीजें क्या हैं? ऑप्शन नंबर ए, तीन मेन रेशल ग्रुप्स हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट की, या फिर ऑप्शन नंबर बी, तीन मेन लिंग्विस्टिक डिविजन्स हैं जिसमें जो इंडियन लैंग्वेजेस हैं इनको क्लासीफाई किया जा सकता है, या ऑप्शन नंबर सी, तीन मेन स्टाइल्स हैं इंडियन टेम्पल आर्किटेक्चर के, या ऑप्शन नंबर डी, तीन मेन म्यूजिकल घरानास हैं जो कि इंडिया में काफ़ी प्रेवलेंट हैं। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय द वे, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर। और थंबनेल वाले आर्टिकल पर भी आने से पहले आज का पहले इंडेक्स देख लेते हैं कि पूरे वीडियो के अंदर में किन किन टॉपिक्स का डिस्कशन होने वाला है, या फिर कौन कौन से टॉपिक्स कौन कौन से पेज पर हैं जो कि हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो दोस्तों The Hindu Newspaper के अंदर में सबसे पहला आर्टिकल पेज नंबर वन से लिया गया है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, जहां पे हम भारत रत्न अवार्ड के बारे में डिस्कशन करेंगे। रिसेंटली अभी क्या हुआ है, बिहार के जो एक्स चीफ मिनिस्टर हैं कर्पूरी ठाकुर, इनको यहाँ पर यह भारत रत्न अवार्ड दिया गया है, जिस वजह से ये न्यूज़ में बने हुए हैं। फिर उसके बाद में अगर आप लोग इसके बाद अगर देखोगे तो एक और एडिटोरियल आता है जो कि पेज नंबर एट पर प्रेजेंट है, जहां पे लिमिट्स एंड बॉर्डर्स के बारे में डिस्कशन किया गया है। अगेन आज के पूरे वीडियो का आर्टिकल ऑफ द डे सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसको बिल्कुल मिस मत करना, बहुत डिटेल से पढ़ना जरूरी है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल डिस्कस करेंगे, अगेन वो पेज नंबर एट पर है, एक और एडिटोरियल है जहां पर इंडिया के बूमिंग टॉय एक्सपोर्ट्स के बारे में डिस्कशन किया गया है। फिर पेज नंबर एट पर एक और आर्टिकल है, यह एडिटोरियल है ये भी अगेन, तो यहाँ पे बात की गई है रेड सी के क्राइसिस के बारे में। फिर पेज नंबर नाइन पर एक और एडिटोरियल है जहां पर सेमीकंडक्टर स्कीम के बारे में डिस्कशन किया गया, जरा जानेंगे इसमें क्या क्या सुधार की आवश्यकता है। बाकी एक और आर्टिकल है जो कि The Hindu का ही है, जहां पर हम लोग बात करने वाले हैं वर्ल्ड्स टॉलेस्ट अंबेडकर स्टैचू के बारे में, ठीक है, जो कि हमारा थंबनेल वाला आर्टिकल भी होने वाला है। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले डिस्कशन से। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपको आर्टिकल दिख रहा है ये केवल The Hindu में ही नहीं छपा है, इसके अलावा इंडियन एक्सप्रेस, हर एक जो इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर्स हैं वहाँ पे ऑलरेडी इसका डिस्कशन हो चुका है। तो आंध्र प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं जगन मोहन रेड्डी, इन्होंने अभी यहाँ पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर का दुनिया का सबसे बड़ा स्टैचू या सबसे ऊंचा स्टैचू का उद्घाटन किया है। देखो, मैं जब बात कर रहा हूँ दुनिया का सबसे ऊंचा स्टैचू, लेकिन ध्यान रखना यहीं पर एक और वर्ड यूज किया गया है अंबेडकर जी का। तो बी आर अंबेडकर जी के स्टैचूज में जो भी स्टैचूज दुनिया में बने हुए हैं उनमें से सबसे ऊंचा स्टैचू अभी तक का ये है। समझ गए इस बात को? अब आगे आते हैं। मैं बहुत सारे फैक्ट्स आपको बताने वाला हूं जो कि हमारे प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं। वन डे एग्जामिनेशन में डायरेक्टली आपसे यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, तो बहुत ध्यान से हर एक चीज़ को सुनते हुए चलना है आपने। सबसे पहला जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है वो है लोकेशन। तो आंध्र प्रदेश के अंदर में विजयवाड़ा में इस पूरे स्टैचू को तैयार किया गया है। रिसेंटली उद्घाटन भी हो चुका है। स्टैचू की हाइट कितनी है टोटल? तो टोटल अगर आप हाइट देखोगे ग्राउंड लेवल से ऊपर तक तो यह है 206 फीट। कितनी? 206 फीट। आप कहोगे ग्राउंड लेवल से मतलब यहाँ पर केवल स्टैचू का हाइट नहीं है ये? नहीं दोस्तों, नीचे आपको पता है इसका एक पेडेस्टल भी बना हुआ है। अब जो ये पेडेस्टल बना हुआ है यही इक्यासी फीट का है, ठीक है। बाकी अगर केवल स्टैचू देखेंगे तो वो लगभग 125 फीट का है। समझ गए इस बात को? और दोस्तों स्टैचूज आपको पता है दो तीन प्रकार से बनाए जाते हैं। एक तो ये स्टैंडिंग स्टैचू है जैसे, है ना, स्टैचू ऑफ यूनिटी भी स्टैंडिंग स्टैचू है, यानी कि आप देख पाओगे यहाँ पर बी आर अंबेडकर साहब खड़े हुए हैं इस स्टैचू के अंदर। और कुछ होते हैं सिटिंग पोस्चर में, है ना। तो अभी ये बात क्यों बता रहा हूँ, थोड़ी देर में आपको पता चल जाएगा। ये बात मैं आपको इसलिए बोल रहा था क्योंकि ये जो स्टैचू है जिसकी हाइट 206 फीट है, अभी जो हम डिस्कस कर रहे हैं, ये फोर्थ टॉलेस्ट और सेकेंड टॉलेस्ट स्टैंडिंग स्टैचू है इंडिया में। पूरे भारत में जितने भी स्टैचूज है उसमें से चौथे नंबर पर तो सबसे ऊंचा और दूसरे नंबर पर ऐसा स्टैचू जो कि सबसे ऊंचा तो है लेकिन साथ ही साथ में खड़े हुए हुए पोस्चर में है। बात इतनी क्लियर हो गई दोस्तों। अब आगे आते हैं। स्टैचू को बनाने में कॉस्ट कितनी लगी लगभग? तो four point sorry four zero four point three five crore के आसपास का कॉस्ट आया है, ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है। मटेरियल यहाँ पे ब्रॉन्ज का स्टील फ्रेम वगैरह यूज़ किया गया है जो कि कंप्लीटली मेड इन इंडिया है। फिर बात यह भी है कि इस स्टैचू के आसपास का पूरा कॉम्प्लेक्स तैयार कर दिया गया है। उस कॉम्प्लेक्स एरिया में doctor B R Ambedkar experience centre भी है, जहां पर जो स्टैचू है वो रखा हुआ है। दूसरी चीज़ आप कह सकते हो डॉक्टर अंबेडकर जी की जो पूरी लाइफ रही है उसको डिस्प्ले किया जाएगा, लोग वहां पर बैठकर उसको देख सकते हैं। ये सारी चीज़ें यहाँ पर प्रेजेंट की गई हैं इस स्टैचू के पास में। बात इतनी क्लियर हो गई दोस्तों। तो स्टैचू के बारे में अगर आपसे कोई क्वेश्चन बनेगा, चाहे वो वनडे एग्जामिनेशन में बने, चाहे वो UPSC में बने, चाहे वो प्रीलिम्स बने या कहीं पर भी बने, आप उस चीज़ को यहाँ पर आराम से टैकल कर पाओगे। अब दूसरी चीज़, थोड़ा सा डिटेल में जाना होगा और जानना होगा डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर के बारे में, डिटेल से जानना होगा हमें, क्योंकि एग्जामिनेशन में अगर कोई क्वेश्चन बना तो यहाँ से इनके लाइफ के बारे में पूछा जा सकता है दोस्तों आपसे, और ऐसा हुआ भी है पहले। तो ये जो आर्टिकल्स होते हैं ना, ये आर्टिकल बहुत कम इंपॉर्टेंट होते हैं। आर्टिकल से इन्फॉर्मेशन निकालना जरूरी है जो कि आपको यहाँ पर ये प्रोवाइड करवाया जाता है। अब फॉर एग्जाम्पल जैसे आप ये देखोगे तो doctor B R Ambedkar, Baba Saheb Ambedkar को हम लोग यहाँ पर फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जानते हैं, है ना। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में इनका एक, एक महत्वपूर्ण रोल था। बाकी दोस्तों यहाँ पे इनका जन्म होता है 14 अप्रैल 1891 में, डेथ होती है 6 दिसंबर 1956 में। ब्रीफ प्रोफाइल अगर हम देखते हैं तो एक सोशल रिफॉर्मर थे, इकोनॉमिस्ट, ऑथर और थिंकर भी थे, ठीक है। बाकी जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल ऑफ वाइसराय था 1942 के अंदर में, उसके लेबर मेंबर थे। और जैसे मैंने बोला जब नया संविधान बन रहा था तो उसमें संविधान में अलग अलग काम बांट दिए गए थे, अलग अलग कमिटीज़ को दिए गए थे। तो जो ड्राफ्टिंग कमेटी होती थी उसके चेयरमैन भी ये थे, इंडिया के फर्स्ट लॉ मिनिस्टर बने, है ना। और फिर इनके डेथ के बाद में, क्योंकि नाइनटीन फो-, अ, 1956 में इनकी डेथ हो गई थी, लेकिन बाद में नाइनटीन नाइन्टी में, उन्नीस सौ नब्बे में इनको भारत रत्न अवार्ड दिया गया था, ठीक है। इसी वजह से यहाँ पर आगे ये वर्ड यूज़ किया गया है। कॉन्ट्रीब्यूशंस की अगर हम बात करते हैं तो बी आर अंबेडकर जी का कॉन्ट्रीब्यूशन जो है वो काफ़ी बड़े लेवल पर आपको देखने को मिलेगा। जो महाड़ सत्याग्रह है वो यहाँ पर उन्होंने लीड किया था 1927 में। फिर उसके बाद में इन्होंने जो तीनों के तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस हुए थे उसमें भी पार्टिसिपेट किया। 1932 के अंदर महात्मा गांधी जी के साथ में जो पूना पैक्ट था उसको भी यहाँ पे इन्होंने साइन किया, ताकि जो डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए अलग अलग सेपरेट इलेक्ट्रोड्स की बात की जा रही थी वो यहाँ पर खत्म किया जा सके, इसलिए ये पूना पैक्ट साइन किया गया था। ये बेसिक बेसिक मैं आपको ब्रीफली बता रहा हूँ, डिटेल से जाओगे तो पढ़ते पढ़ते यहाँ पर घंटों हो जाएंगे, पता ही नहीं चलेगा इन सब चीज़ों के बारे में। बट मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ कि ताकि चीज़ें समझ में आ जाएँ, एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए तो आराम से आप उसको हैंडल कर सको। इतना ही नहीं दोस्तों, जो जम्मू एंड कश्मीर का स्पेशल स्टेटस था उसके खिलाफ खड़े थे, आर्टिकल 370 के अगेंस्ट में थे बी आर अंबेडकर जी भी। उसके बाद यूनिफॉर्म सिविल कोड को सपोर्ट करते थे। आर्टिकल 32 जो है उसको यहाँ पे इन्होंने रेफर किया as a soul of the constitution या फिर हार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. फिर बात है रेजिग्नेशन एंड बुद्धिज्म की। अब हुआ क्या, गवर्नमेंट ने कम, गवर्नमेंट में एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन इनका चल रहा था, लेकिन 1951 के अंदर में हिंदू कोड बिल जो था उसको लेकर इनके ओपिनियन थोड़े अलग थे, बाकी के ओपिनियन यानी जो कैबिनेट में मेंबर्स थे उनके ओपिनियन अलग थे। अब ओपिनियन में काफ़ी डिफरेंसेस थे, इस वजह से इन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया 1951 में। रेजिग्नेशन देने के बाद में ये कन्वर्ट हो गए बुद्धिज्म में, बुद्धिज्म को अपनाया और इनकी जो डेथ है उसको यहाँ पर एज अ महापरिनिर्वाण दिवस के तौर पर देखा जाता है। अब बात आती है कुछ इंपॉर्टेंट जर्नल्स की जिस जिनको इन्होंने स्टार्ट किया, या कुछ न्यूज़पेपर्स जो कि यहाँ पर इन्होंने स्टार्ट किए, जैसे मूक नायक 1920 में स्टार्ट किया, समा था। देन उसके बाद में यहाँ पर आप देख पाओगे बहिष्कृत भारत की बात, यहाँ बहिष्कृत भारत की बात की जा रही है, 1927 में यहाँ पर स्टार्ट हुआ। फिर जनता 1930 में।
बुक्स की बात करेंगे तो कितनी बुक्स हैं इनकी, ये आप देख पाओगे। यह है एनिलेशन ऑफ कास्ट, बुद्धा और Karl Marx, the untouchable, the rise and fall of Hindu women. तो ये यहाँ पर चार इंपॉर्टेंट बुक्स आप इनके बारे में ध्यान रख सकते हो। ये कुछ वो टॉपिक्स हैं, वो जर्नल्स, वो बुक्स हैं जिनको लेकर अक्सर क्वेश्चंस पूछे गए हैं। फिर बात है ऑर्गेनाइजेशंस की, कौन कौन से ऑर्गेनाइजेशन इन्होंने फाउंड की है या बनाई है। तो बहिष्कृत हित क्रांति सभा 1923 में बी आर अंबेडकर जी के थ्रू एस्टेब्लिश किया गया। फिर साथ ही साथ में इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी को यहाँ पर इन्होंने 1936 में फाउंड किया। फिर यहाँ पर आप देख पाओगे जो ऑल शेड्यूल कास्ट फेडरेशन है उसको भी 1942 में इन्होंने फाउंड किया। तो ये कुछ ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इनके थ्रू यहाँ पर स्टार्ट की गई। समझ गए? ये सब कुछ ध्यान में रखना जरूरी है। शॉर्ट में आपको बताया गया है, डिटेल से पढ़ाना शुरू कर दिया तो वीडियो खत्म होते होते मतलब घंटे भर में केवल एक ही टॉपिक का भर होगा। लेकिन आपको शॉर्ट में दोस्तों यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। कहोगे क्यों? एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बन सकता है। ये आप देखो, UPSC ने 2012 में एक सवाल पूछा, इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन। अगर आपने इतनी इंफॉर्मेशन भी ली होती तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे हम। क्वेश्चन क्या है? Which of the following parties were established by doctor B R Ambedkar. यहाँ पर तीन पार्टीज के नाम दिए गए, तीनों पार्टी में से डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कौन सी पार्टी को एस्टेब्लिश किया? पहली है the peasant and workers party of India, हमने तो कुछ ऐसा पढ़ा ही नहीं। दूसरा all India schedule caste federation, हाँ अभी पढ़ा था। फिर तीसरा द इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी, हाँ ये भी पढ़ा था। तो आप अभी देख पाओगे, अभी तो पढ़ा था। ये आप देखो कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस फाउंड की थी, ये लास्ट वाली दोनों की बात हो रही है, समझ गए? तो दोस्तों इन दोनों को फाउंड किया था टू एंड थ्री, तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, B two and three only is the correct answer. समझ गए? तो यहीं से क्वेश्चन बन गया एक। चलिए ऐसे यहाँ पे डिस्कशन में बहुत सारे और भी क्वेश्चंस मैं आपको सॉल्व करवाऊंगा, बताता रहूंगा कहाँ कहाँ से सवाल बनते हैं। अब जैसे ये टॉपिक देख रहे हो, यहाँ से भी UPSC सवाल पूछ चुका है। अगेन एक और इंटरेस्टिंग तरीके से पूछा हुआ है उसने, वो भी आगे आपको बताऊंगा। तो आज के न्यूज़पेपर में पेज नंबर वन पर यह आर्टिकल प्रेजेंट है जो कि प्रीलिम्स के लिए एज अ फैक्ट के तौर पर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो हुआ क्या है, यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कर्पूरी ठाकुर जी के बारे में। ये बिहार के चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं। अगर यहाँ पर इस आर्टिकल को मैं जूम करूंगा तो आपको थोड़ा क्लियरली दिखाई देगा। हुआ क्या, हमारे जो प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू जी, उन्होंने ट्यूसडे में अनाउंस किया है कि ये जो भारत रत्न अवार्ड है इंडिया का एक हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड, वो यहाँ पर इनको दिया जाएगा। ठीक है, वैसे यहाँ पर आज ये हमारे साथ नहीं है, जीवित नहीं है, ठीक है, तो इसी वजह से यहाँ पर ये जो वर्ड है पोस्टमसली वो यहाँ पर यूज़ किया गया है। ठीक है, बाकी दोस्तों अगर हम ये बात करते हैं इनके जीवन के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शेयर की गई है। एक किसान के बेटे थे, ठीक है, दो बार चीफ मिनिस्टर बने बिहार के, एक बार 1970 से लेकर 1971 के बीच में, दूसरी बार 1977 से लेकर अप्रैल 1979 के बीच में, ठीक है, जनता पार्टी से। और फिर यहाँ पर इनको जननायक नाम, जननायक के नाम से भी यहाँ पे लोग जानने लगे, ठीक है, तो यहाँ पर है। बाकी आ, ये एक फ्रीडम फाइटर भी थे, कुछ रोल यहाँ पर इनका क्विट इंडिया मूवमेंट में भी था, तो वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर थोड़ी बहुत शेयर की गई है। अब देखो होता क्या है, एग्जामिनेशन की जब हम बात करते हैं तो जो वन डे एग्जामिनेशन होता है ना, उसमें डायरेक्टली आपसे ये प्रश्न बन जाते हैं। डायरेक्टली कैसे कि भाई रिसेंटली यहाँ पर ये भारत रत्न अवार्ड दिया गया है, किनको दिया गया है नाम बताइए, ठीक है, तो पहली चीज़ तो आपको नाम पता होना चाहिए। दूसरी चीज़ ये कौन से नंबर का अवार्ड है, तो ये फोर्टी नाइन्थवा है, ध्यान रखना, उनचासवां।
उनचासवें भारत रत्न पुरस्कार विजेता हैं यहाँ पर, जिनका नाम कर्पूरी ठाकुर है, कर्पूरी ठाकुर। ठीक है, आगे आते हैं। अब बात करते हैं थोड़ा सा एग्जाम के लिए और डिटेल में, ये भारत रत्न अवार्ड है क्या और स्पेशली क्यों दिया जाता है। तो दोस्तों जो ये भारत रत्न है ये हमारे देश का सबसे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। इसको अवार्ड दिया जाता है एक ऐसे व्यक्ति को जिन्होंने अपने देश के प्रति सर्विस दिया, एक ऐसा परफॉर्मेंस दिया है जो कि बिल्कुल अलग है। ठीक है, एक्सेप्शनल यहाँ पर वर्क किया है, उसके बेसिस पर यहाँ पर दोस्तों उनको चुना जाता है। और ध्यान रखना जो भारत रत्न है ना, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो आर्टिकल 18 है जिसके तहत कुछ टाइटल्स डिफाइन करे गए हैं, वहाँ पे भारत रत्न कोई टाइटल नहीं है आर्टिकल 18 के अंदर में, ये बात ध्यान में रखना है। क्योंकि एक केस हुआ था Balaji Raghavan versus Union of India year 1996, तो ये केस था, इस केस के अंदर में कोर्ट ने बोला था जो हमारे नेशनल अवार्ड्स होते हैं ना वो टाइटल्स नहीं है, कहीं आप उनको टाइटल्स के तौर पर यूज़ करो कि हाँ नाम के आगे ये लग जाए, ठीक है, कि हाँ ये वाले अवार्डी हैं ये व्यक्ति, तो इस प्रकार से मतलब ये कोई टाइटल्स नहीं है। ध्यान रखना आर्टिकल 18 के अंदर में क्लॉज 1 में इनको एज अ टाइटल नहीं देखा जाएगा, ये बात कोर्ट भी मेंशन कर चुका है। दूसरी चीज़ अगर आप देखोगे तो भारत रत्न अवार्ड जो है ना ये पद्म अवार्ड से थोड़ा सा अलग है, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है भारत रत्न अवार्ड में किसको दिया जाएगा वो जो रिकमेंडेशंस होती हैं वो डायरेक्टली हमारे प्रधानमंत्री करते हैं, और वो प्रधानमंत्री वो रिकमेंडेशन किसको करते हैं, प्रेसिडेंट को, यानी प्रधानमंत्री बताते हैं प्रेसिडेंट को कि हाँ इनको ये अवार्ड देना चाहिए, देन लास्ट में वो प्रेसिडेंट उनको वो अवार्ड देते हैं। बात क्लियर होगी दोस्तों। और जो बहुत सारे भारत रत्न अवार्ड्स हैं, नंबर ऑफ भारत रत्न अवार्ड्स की जब हम लोग बात करते हैं, यानी कि आपका क्वेश्चन ये भी होगा एक साल में ये कितने अवार्ड जाते हैं, कभी कभी हम सुनते हैं 2-3 करके कि भाई इस बार इनको दिया, इनको दिया, इनको दिया, तो कितने दिए जाते हैं ये। तो दोस्तों एक पर्टिकुलर ईयर में केवल आप 3 भारत रत्न अवार्ड्स दे सकते हो, मैक्सिमम, मैक्सिमम 3 अवार्ड्स दिए जा सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं, ये बात ध्यान रखना है। ठीक है, तो ये दो जो पॉइंट्स या सॉरी दो स्लाइड्स हैं ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रोल निभा सकती हैं। क्यों? यहाँ पे देखो UPSC का एक और क्वेश्चन 2021 में यहाँ पे सवाल पूछा डायरेक्टली भारत रत्न अवार्ड को लेकर कि consider the following statements in respect of Bharat Ratna and Padma awards. अब इसके लिए आपको पद्म अवार्ड भी पढ़ना होगा, ठीक है, जैसे हम पद्म विभूषण, भूषण की बात करते हैं, उनकी अवार्ड्स की बात की जा रही है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमने अभी भारत रत्न अवार्ड पढ़ा है तो उसके हिसाब से क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो पहले तीन स्टेटमेंट को देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि भारत रत्न और पद्म अवार्ड जो हैं ये एज अ टाइटल हैं under the article 18 clause 1 of the constitution of India. क्या ये सही बात है? नहीं, अभी तो हमने डिस्कस किया ही था ये कि भाई जो नेशनल अवार्ड्स हैं इनको टाइटल्स की तरह ट्रीट नहीं किया जाएगा। तो पहला मैटर तो खत्म हो गया, पहला स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। अच्छा, हमें देखना क्या है यहाँ पे, हमें ये देखना है कि तीनों स्टेटमेंट में से कितने स्टेटमेंट गलत हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है which of these statements are not correct.
कौन सा सही नहीं है? तो पहला तो सही नहीं है। दूसरा देखते हैं, पद्म अवार्ड्स जो कि लाया गया था 1954 में, इसको केवल एक बार सस्पेंड किया गया था, ये यहाँ पर बात की गई है। खैर हमने अभी पद्म अवार्ड पढ़ा नहीं है तो इस वजह से हमें कोई जानकारी नहीं है, हम ऐसा मान के चल रहे हैं। वैसे आपने पढ़ा होगा तो आपको पता होगा इसका आंसर। तो वैसे इसका आंसर क्या है, ये भी गलत है, एक बार नहीं दो बार सस्पेंड हो चुका है। फिर उसके बाद में तीसरा अगर आप स्टेटमेंट देखते हो तो यहाँ पे बात है कि जो नंबर ऑफ भारत रत्न अवार्ड्स हैं वो एक पर्टिकुलर ईयर में केवल पाँच दिए जा सकते हैं। ये तो कहोगे तो सरासर गलत है, अभी तो हमने लास्ट पॉइंट पढ़ा ही था, एक साल में केवल मैक्सिमम तीन अवार्ड्स दिए जा सकते हैं जो भारत रत्न अवार्ड होंगे। समझ गए? तो अगर तीन वाला गलत है, थर्ड स्टेटमेंट ही गलत है, तो आप देख पाओगे यहाँ पर आपको पहला, दूसरा, तीसरा, यानी कि तीनों के तीनों स्टेटमेंट्स रॉन्ग दिखाई दे रहे हैं। तो कौन सा सही उत्तर होगा? ऑप्शन नंबर डी, तीनों के तीनों रॉन्ग है। ठीक है, I hope दोस्तों आपको ये जो क्लैरिटी है वो यहाँ पर मिल चुकी है। ये आप देख पाओगे इसका एक्सप्लेनेशन है। पद्म अवार्ड्स की जब बात कर रहे थे तो इसको 1954 में लाया गया था, ठीक है, सिटीजन्स को देने के लिए, जो कि अलग अलग एक्टिविटीज़ में एक बहुत अलग से कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं स्पेशली उनको, लेकिन दो बार ये सस्पेंड हो चुका है, तो वो यहाँ पर बात की गई है। लेकिन यहाँ पे आर्टिकल में सॉरी क्वेश्चन बोला गया कि एक बार सस्पेंड हुआ है, नहीं दो बार हो चुका है, तो इस वजह से तीनों के तीनों स्टेटमेंट्स रॉन्ग है। समझ गए? यानी कि अगर हमने भारत रत्न, क्योंकि हमने पद्मा अवार्ड पढ़ा होता तो आपको ये भी पता था, लेकिन हमने भारत रत्न पढ़ा है तो आप देख पाओगे दोनों के दोनों स्टेटमेंट हमने अभी टैकल कर लिए। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल पर बढ़ने से पहले दोस्तों मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है यार उसको प्रेस कर दिया करो। एक छोटा सा टारगेट होता है हमारा पाँच हज़ार लाइक्स का, प्लीज़ आप उसको सपोर्ट कर सकते हो। बाकी अगर आप चाहते हो हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना तो आपके पास में अभी भी एक बढ़िया मौका है इसका ज्वाइन करने का। यहाँ पर आपको डेली करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं, यानी काम आपका बहुत आसान हो जाता है, आपका टाइम बहुत बचेगा बाकी सारी चीज़ों के ऊपर, यानी जो बाकी स्टैटिक पोर्शन है उसके ऊपर फोकस करने के लिए। क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये जो पीडीएफ होते हैं काफ़ी लेंदी हो जाते हैं, और उसके बाद में आप ये आर्टिकल देखोगे, इन आर्टिकल के पीछे बहुत सारा बैकग्राउंड डेटा होता है। अब ये सारा बैकग्राउंड डेटा आप लिखने बैठोगे घंटों लगा दोगे, एक घंटे का वीडियो और लिखने बैठ गए तो हो गया ये चार घंटे का, बाकी की पढ़ाई कब? तो उसका एक सोल्यूशन ये होता है दोस्तों, इस ग्रुप के अंदर में डेली बेसिस पे आपको एक पीडीएफ दिया जाता है जिसमें आपको रेडीमेड प्रिंटेड नोट्स प्रोवाइड करवाए जाते हैं। यानी जितना भी आपको इसमें दिख रहा है ना कंटेंट, ये आपको बिल्कुल सिंपल से पीडीएफ में तैयार करके दिया जाएगा, बिल्कुल सिंपल सादा पीडीएफ, जिसको आप सीधा डाउनलोड करके अपने पास में स्टोर करके रख सकते हो, या फिर सीधा आप अपना प्रिंट आउट वगैरह भी निकलवा सकते हो। और डाउनलोड करके स्टोर करने की जरूरत ही नहीं है इस ग्रुप में, क्योंकि हमारे पास कई बार स्टोरेज का इशू आता है यार, कितना कंटेंट स्टोर करके रखें तो कितने पीडीएफ स्टोर करें, क्योंकि यहाँ पर चार पाँच छः महीने की बात नहीं है, हमें डेढ़ साल दो साल का कंटेंट पढ़ के चलना है Current Affairs की जब स्पेशली बात करते हैं तो। तो वो सारे के सारे पीडीएफ दोस्तों आपके इस ग्रुप में पर्टिकुलरली सिक्योर होते हैं।
डेट वाइज सारा कंटेंट पड़ा हुआ है, किसी भी तारीख का पीडीएफ डाउनलोड करो, पढ़ो, डिलीट कर दो, आपके पास में अनलिमिटेड ऑप्शंस मिल जाते हैं। इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो भी बहुत मिनिमम है, अफोर्डेबल है, just four nine nine for the life time access. जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप इतने रुपए में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हैं। गारंटी देता हूं आप कुछ समय पर आप देखोगे और फील हो जाएगा आपको यार मेरा अमाउंट रिकवर हो चुका है, लेकिन बेनिफिट्स मिलते रहेंगे। इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए क्या करना होगा, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ I want to join this group. आपको वहाँ पर रिप्लाई आएगा, पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक भी दिया जाएगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक कर सकते हो कि हाँ आपको किस तरीके से फ़ायदा होगा और आपने अपने आप को पूरी तरह से सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे आते हैं Editorial Discussion पे। आज के Newspaper में जब आप एडिटोरियल वाला पेज खोलोगे, ओपिनियन पेज खोलोगे तो तीन चार आर्टिकल हैं। जैसे यह वाला आर्टिकल बहुत ज़्यादा important, one of the most important article आज के पूरे सेशन का। अभी सबसे पहले यही डिस्कस करूंगा, आपको मजा आएगा जानकर इसके बारे में। फिर एक एडिटोरियल रेड सी क्राइसिस के बारे में कल भी डिस्कस किया था, आपको मैं थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। इंडिया के टॉय एक्सपोर्ट्स डिस्कस कर ही रहे हैं, पिछले कुछ दिनों से लगातार बीच बीच में ये आर्टिकल डिस्कस किया गया है, इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, don't worry. Semiconductor scheme already बहुत डिस्कशन हुए हैं, आप तीन चार बार बेंच आंसर लिख चुके हो, फिर भी यहाँ पर थोड़ा बहुत हाईलाइट्स इसके बारे में देख लेंगे। चलिए फिर आगे आते हैं और शुरुआत करते हैं अपने फर्स्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल से। लिमिट्स एंड बॉर्डर्स के बारे में डिस्कशन हो रहा है। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है हमारे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के बारे में। ठीक है, अभी आपको बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के बारे में भी हर एक जानकारी मिलेगी। हुआ क्या, यहाँ पर जो केंद्र सरकार है, देखो हो क्या रहा है यहाँ पर, कुछ राज्य सरकारें, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर पंजाब की सरकार है, वेस्ट बंगाल की सरकार है, ये सरकारें केंद्र सरकार के खिलाफ में खड़ी हो चुकी हैं। क्यों? पंजाब सरकार और वेस्ट बंगाल की सरकार का कहना यह है कि केंद्र सरकार ने बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का जो पावर है, इनका ज्यूरिसडिक्शन है, उसको थोड़ा सा बढ़ा दिया है और इनकी पावर बढ़ने से कहीं ना कहीं जो स्टेट की पावर्स हैं वो स्टेट की पावर्स कम हो रही हैं, तो ये कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ जा रहा है। तो सेंटर को एक बार स्टेट्स के साथ में थोड़ा बातचीत करनी चाहिए थी इनकी पावर्स को बढ़ाने से पहले। ये मैटर यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है। अब पावर्स किस प्रकार से बढ़ाई जा रही हैं वो जानना भी हमारे लिए ज़रूरी है दोस्तों। अब वो कैसे जानेंगे आगे मैं आपको बताऊंगा, एक एक करके हर चीज़ को समझना है और मैं आपको आराम से समझाने की कोशिश करूंगा, बस खाली क्योंकि थोड़ा कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी लेकिन चीज़ समझ में आ जाएगी, don't worry. Border security force की जब हम बात करते हैं तो नाम से पता चल रहा है दोस्तों, जो हमारे बॉर्डर्स हैं उस पर सुरक्षा देने के लिए इनको तैनात किया जाता है। अब इंडिया के आप इंटरनेशनल बॉर्डर देखोगे, स्पेशली यहाँ पे इंटरनेशनल बॉर्डर पर इन बीएसएफ को रखा जाता है। इंडिया के इंटरनेशनल बॉर्डर्स कहाँ कहाँ पर हैं, ये आप देख पाओगे राजस्थान से इंटरनेशनल बॉर्डर, पंजाब की अभी हम बात कर रहे थे, ये आपको दिख रहा होगा पंजाब पाकिस्तान के साथ में बॉर्डर को शेयर करता है, गुजरात पाकिस्तान के साथ में बॉर्डर को शेयर करता है, ये राजस्थान है, इतना बड़ा बॉर्डर पाकिस्तान के साथ में लगता है।
ठीक है, यूपी का बॉर्डर नेपाल के साथ में लगता है। अभी हम वेस्ट बंगाल के ऊपर फोकस दे रहे थे, क्यों? क्योंकि वेस्ट बंगाल का एक लंबा चौड़ा बॉर्डर बांग्लादेश के साथ में लगता है, बिहार का बॉर्डर नेपाल के साथ में लगता है, सिक्किम का बॉर्डर चाइना के साथ में लगता है, असम का बॉर्डर भूटान के साथ में लगता है, आंध्र प्रदेश का बॉर्डर भूटान के साथ में। तो ये वो स्टेट्स हैं जो कि इंटरनेशनल बाउंड्रीज को शेयर करते हैं किसी ना किसी देश से। इतनी बात दोस्तों आपको क्लियर हुई। तो फोकस कहां पे देना है? पंजाब और वेस्ट बंगाल पर। अब पंजाब वेस्ट बंगाल जो ये बॉर्डर्स है, यहां पर इन बॉर्डर पर सुरक्षा देने के लिए कौन सी फोर्स है? बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, जिसको हम बीएसएफ के नाम से जानते हैं। लेकिन दोस्तों हुआ क्या था, अब इस बॉर्डर पर फॉर एग्जाम्पल गुजरात में कि बॉर्डर के आसपास का जो 80 किलोमीटर तक दायरा है, बॉर्डर के आसपास का, बॉर्डर के आसपास का जो 80 किलोमीटर का दायरा है, उसकी सुरक्षा बीएसएफ के हाथ में है। उस पर्टिकुलर एरिया में बीएसएफ किसी के ऊपर शक है उसको पकड़ सकता है, समझ गए। और वही केस यहाँ पे अगर हम पंजाब की बात करेंगे तो पंजाब में ये दायरा कम हो गया। पंजाब में केवल 15 किलोमीटर का है, 15 किलोमीटर का जो बॉर्डर के आसपास का रीजन है वो बीएसएफ के जुरिस्डिक्शन के अंदर में है। उसी प्रकार से राजस्थान में ये दायरा कम हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है। वेस्ट बंगाल में कम ज़्यादा कम ज़्यादा हो जाता है। तो हुआ क्या, ये कम ज़्यादा चल रहा है, तो इन कम ज़्यादा को यूनिफॉर्म कर दिया गया। यूनिफॉर्म क्या किया गया, सरकार एक नया लॉ लेकर आई। नौ लॉ क्या लेकर आई, केंद्र सरकार नोटिफिकेशन लेकर आती है बीएसएफ ज्यूरिसडिक्शन को लेकर, और इस नोटिफिकेशन के तहत यहां पर यह स्पेशली मेंशन किया गया, इसमें जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख को भी कवर किया गया है जो हमारी नई यूनियन टेरिटरीज हैं। इनके साथ साथ असम, वेस्ट बंगाल, पंजाब, जितने भी स्टेट्स आपको दोस्तों ये दिखाई दे रहे हैं, इन स्टेट्स के अंदर में जो स्पेशली बॉर्डर्स होंगे उन बॉर्डर के 50 किलोमीटर का जो दायरा होगा वो बीएसएफ ज्यूरिसडिक्शन के अंडर में आएगा। समझ गए? फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने बोला पंजाब का 15 किलोमीटर का एरिया केवल यहां पर बीएसएफ के ज्यूरिसडिक्शन में था, तो उसको बढ़ाकर 50 किलोमीटर कर दिया जाएगा। अगर राजस्थान का भी 50 किलोमीटर, यानी सबका 50-50 किलोमीटर। अब गुजरात में 80 किलोमीटर पहले बीएसएफ के ज्यूरिसडिक्शन में था, तो ये कम करके ये 50 कर दिया जाएगा। जहां पे ज़्यादा है वहां पे कम, जहां पे कम है वहां पे ज़्यादा, सबको बराबर कर दिया जाएगा कि जो इंटरनेशनल बॉर्डर्स हैं हमारे, वहां के 50 किलोमीटर तक बॉर्डर का दायरा जो होगा वो बीएसएफ के अंडर में होगा। बीएसएफ वहां पर अपनी पावरफुल रहने वाली है। किसी के ऊपर शक है तो उससे सवाल जवाब सब कुछ कर सकती है, उसको कस्टडी में ले सकती है, उसको सीज कर सकती है, उसका जो एरिया है उसको सीज कर सकती है, उससे क्वेश्चंस कर सकती है। लेकिन यहां पर आपने ध्यान में रखना है, केवल क्वेश्चनिंग की जाएगी, उसके अलावा ज़्यादा कुछ नहीं किया जाएगा। और उस व्यक्ति को जिसको पकड़ा है, जिसके ऊपर शक था, उसको उठाकर जिस भी राज्य में पकड़ा है उसकी लोकल पुलिस को 24 घंटे के अंदर अंदर सौंप देगी। ये यहां पर सरकार का नया नोटिफिकेशन था। तो बीएसएफ को कोई इतनी खास पावर भी नहीं मिली है, बस खाली दायरा बढ़ा दिया। किसी के ऊपर शक है तो पकड़कर यहां पर क्या किया जाएगा, स्टेट पुलिस के पास में 24 घंटे के अंदर अंदर ले जाया जाएगा, बाकी स्टेट पुलिस हैंडल कर लेगी।
इतना काम किया गया। यह है यहाँ पर पावर्स। ये पावर हल्की सी बढ़ाई गई है, बस खाली या दायरा बढ़ाकर। वैसे अगर आप बीएसएफ की पावर्स देखोगे, स्पेशल पावर, तो बहुत सारी हैं। सभी बॉर्डर स्टेट्स पर अगर आप देखोगे तो बीएसएफ एक्ट 1968 के तहत जो बीएसएफ का जुरिस्डिक्शन है वो पहले कम ज़्यादा था। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने बताया आपको 1969 से गुजरात के अंदर में केवल 80 किलोमीटर के बॉर्डर का दायरा बीएसएफ जुरिस्डिक्शन के तहत आता था, उसको कम करके 50 कर दिया। अभी सबको यूनिफॉर्म कर दिया गया है, एक साथ सबका 50 कर दिया गया। भाई ये 50 किलोमीटर का बॉर्डर है वो सब बीएसएफ जुरिस्डिक्शन उसको देखेगा, बीएसएफ के अंडर में होगा वो, वहां पे वो सुरक्षा करेगी बीएसएफ। तो स्टेट गवर्नमेंट बीच में आ गई, पंजाब और वेस्ट बंगाल, इनको ज़्यादा तकलीफ है इस चीज़ से। उनका कहना यहाँ पर यह है कि नहीं नहीं नहीं, सेंट्रल गवर्नमेंट हमारे स्टेट के अंदर में घुस रहा है, ये उनका कहना है। अभी आगे बताऊंगा इसके बारे में, और हमारा संविधान क्या बोलता है, सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसा कर सकती नहीं कर सकती, वो भी आपको बताऊंगा। अब बात क्या है दोस्तों, इतना आपको समझ में आया। और इसके अलावा भी यहाँ पर कुछ और ऑफेंसेस होते हैं, कुछ और अपराध, जैसे कि क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के तहत passport entry to India act करके कुछ एक्ट है, हमारे पासपोर्ट एक्ट है, तो इसके अंदर जो छोटे छोटे ऑफेंसेस होते हैं उनको भी यहाँ पर जो बीएसएफ है वो देख सकता है। बीएसएफ के पास में इतनी पावर्स हैं, ठीक है, लेकिन बीएसएफ के साथ साथ लोकल पुलिस के पास में ही पावर्स होती हैं। ऐसा नहीं है कि लोकल पुलिस की पावर छीन ली गई। तो कहोगे मुद्दा क्या है, चलो हमें ये तो समझ में आ गया कि भैया बॉर्डर पर 50 किलोमीटर का दायरा बीएसएफ के जुरिस्डिक्शन में दिया जा रहा है, लेकिन पंजाब वेस्ट बंगाल यहाँ पर थोड़ा सा तकलीफ में है, क्योंकि यहाँ पर उनका कहना यह है इसमें कुछ समस्याएं हैं, जो आपने ये पावर्स बढ़ाई हैं उसमें समस्याएं हैं। अच्छा, कैसी समस्या? समस्या नंबर वन जरा ये जान लेते हैं। एक सबसे बड़ा इशू इसमें मुद्दा ये हो रहा है, public order versus security of state का मैटर आ जा रहा है। क्यों? क्योंकि जब दोस्तों आप अपना संविधान देखोगे तो वहां पर जो ये स्टेट गवर्नमेंट है उनके पास में भी तो पावर्स है ना, रिस्पॉन्सिबिलिटीज है ना। तो एंट्री वन देखो, एंट्री टू देखो स्टेट लिस्ट की, तो वहां पे पुलिस की पावर्स जो हैं, पब्लिक ऑर्डर और पुलिस का मामला स्टेट्स के पास में है। तो स्टेट के पास में यानी कि वहां पर अपनी जो राज्य सरकार है वो काम करेगी। यानी पंजाब सरकार का कहना है कि भैया कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बोला है तो हम अपने हिसाब से हैंडल कर लेंगे, आपको यहाँ पर इस तरीके से जुरिस्डिक्शन बढ़ाने की जरूरत नहीं है। समझ गए, ये बताया गया है। हालांकि यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये जो प्रॉब्लम है थोड़ी और बढ़ सकती हैं। क्लियर हो गया, अभी मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा डिटेल से। तो पहला समस्या समझ में आया। दूसरा समस्या क्या है, लोगों का कहना यह है कि ये कहीं ना कहीं फेडरलिज्म के खिलाफ है। अब क्या है, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फेडरलिज्म को प्रमोट करता है। फेडरलिज्म यानी संघवाद का ढांचा। स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट, इनके पास में अलग अलग अपनी अपनी पावर्स हैं, साथ में मिलकर ये काम करते हैं, वही फेडरलिज्म कहलाता है। तो यहाँ पर यह बोला गया कि इस मामले को सेट करते हुए स्टेट को साथ में लिया ही नहीं।
और यहाँ पर ये जो फेडरलिज्म का टॉपिक है ये तो कहीं ना कहीं वायलेट हो रहा है ना। पंजाब गवर्नमेंट का कहना यह है कि ये जो नोटिफिकेशन है, इस नोटिफिकेशन का मतलब है कि केंद्र केंद्र सरकार राज्य सरकारों की जो ये पब्लिक ऑर्डर वाली पावर्स है, सेफ्टी वाली जो पावर्स है, पुलिस की जो पावर्स है, वो छीनना चाहती है। सेंट्रल गवर्नमेंट लगातार यहाँ पर एंक्रोचमेंट कर रही है स्टेट्स के अंदर में, स्टेट्स की सिक्योरिटी के पावर्स के अंदर में। ये यहाँ पर पंजाब की सरकार का कहना है कि भैया इससे तो फेडरलिज्म कमजोर हो रहा है ना, और यहाँ तो पावर्स दोनों की बटी हुई हैं, पावर्स हैं, साथ में मिलकर काम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर ये सेंट्रल गवर्नमेंट सारी पावर लेने की कोशिश कर रहा है, स्टेट की पावर छीनने की कोशिश कर रहा है, तो वो फेडरलिज्म के खिलाफ है। ये बात उनकी साइड से बोली गई। एक और समस्या यहाँ पर बताई जा रही है, वो है अफेक्टिंग फंक्शनिंग ऑफ बीएसएफ। अगर आप बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स को देखोगे या बॉर्डर गार्डिंग फोर्स को देखोगे तो ये कहीं ना कहीं बीएसएफ की जो कैपेसिटी है उसको और ज़्यादा कमज़ोर कर देगा, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। वो इंटरनेशनल बॉर्डर जो है ना, अब वो दायरा बढ़ जाएगा, बीएसएफ का जुरिस्डिक्शन बढ़ जाएगा, तो यहाँ पर वो जो काम है वो सही से हो नहीं पाएगा, क्योंकि एक बहुत बड़ा दायरा इनके अंडर में आ रहा होगा। पहले 15 किलोमीटर, अब 50 किलोमीटर का दायरा इनके ऊपर है। समझ गए, ये हो गया। फिर एक और समस्या, स्पेशली एक सबसे बड़ी समस्या केवल और केवल पंजाब से ही संबंधित है। तो पंजाब यहाँ पर इस लॉ के बिल्कुल खिलाफ में खड़ा है, और वो स्पेसिफिक इशू क्या है ज़रा ये जान लेते हैं। पंजाब का कहना यह है, भैया आपने 50 किलोमीटर कर तो दिया कि 50 किलोमीटर के बॉर्डर का दायरा बीएसएफ जुरिस्डिक्शन में होगा, लेकिन आप ये देखो कि अगर पंजाब में पहले तो केवल 15 किलोमीटर था, अब उसको 50 किलोमीटर कर दोगे तो काफ़ी सारे शहर जो हैं, सिटीज़ हैं, बड़ी बड़ी शहर, वो शहर यहाँ पर बीएसएफ जुरिस्डिक्शन में आ जाएंगे, क्योंकि बॉर्डर के पास में ही शहर बसे हुए हैं, तो वो शहर बीएसएफ के जुरिस्डिक्शन में आ जाएंगे। तो स्टेट का फिर जो कंट्रोल है वो क्या रहेगा? और जबकि आप दूसरे राज्यों को देखोगे, गुजरात, राजस्थान में, तो वहां पे कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, क्योंकि गुजरात में आप बढ़ा दोगे बॉर्डर का एरिया, ठीक है, वहां पे मार्शी लैंड है, वहां पे लोग नहीं रह रहे हैं, शहर नहीं है कोई। ऐसी राजस्थान में, राजस्थान में अगर आप देखोगे तो बॉर्डर का एरिया बढ़ा दो, वहां पे डेजर्ट है, रेगिस्तान है, वहां पे भी कोई नहीं रह रहा है। लेकिन पंजाब में वो शहर हैं, वहां पे आप बीएसएफ की पावर्स को इंक्रीज कर रहे हो, सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी पावर्स यहाँ पर इंप्लीमेंट कर रही है, ऐसा यहाँ पर पंजाब का कहना है। ये बात दोस्तों आपको समझ में आ गई कि आखिरकार इस टॉपिक से संबंधित समस्याएं क्या हैं। आपसे कुछ पूछा जाएगा तो आप खुलकर बता सकते हो, लंबे समय तक बोल सकते हो कि हाँ सर ये ये समस्या है इसमें। लेकिन दूसरी तरफ आपको एक पॉजिटिव पॉइंट भी भी रखना है आपको, क्योंकि देखो दोनों चीज़ें पता होना चाहिए। UPSC एस्पिरेंट को ऐसा ना हो कि वो एक का एक तरफ झुकाव हो, नहीं, हर चीज़ पता होना चाहिए कि अगर ऐसा होगा तो उसका फ़ायदा है क्या, लेकिन इसका नुकसान भी हो सकता है। दोनों एस्पेक्ट्स पता है, ठीक है, क्योंकि कई बार ऐसे ही पूछा जाता है, पॉजिटिव्स आपको पता है तो चलो आप थोड़े से नेगेटिव्स बता दो, या नेगेटिव्स आप चाह रहे हो तो थोड़ा सा पॉजिटिव भी बता दो, दोनों छवि देखी जाती है तो आपको पता चलता है हाँ आप एक बैलेंस व्यक्ति हो।
अब फॉर एग्जाम्पल हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, क्या ऐसा राज्य सरकार कर सकती है, अपने आर्म्ड फोर्सेस को स्टेट्स में तैनात कर सकती है? तो जो बिल्कुल कर सकती है, लेकिन यहाँ पे कुछ कंडीशंस हैं। हमारे संविधान में जो आर्टिकल 355 है, आर्टिकल 355 के अंडर में जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो अपने फोर्सेस को तैनात कर सकती है स्टेट में। लेकिन क्यों? क्योंकि स्टेट में जो एक्सटर्नल अग्रेशन है, मान लो किसी राज्य में बाहर से यहाँ पर कोई बहुत बड़ा वायलेंस हो रहा है या एक बहुत बड़ा दंगा हो चुका है, इंटरनल डिस्टर्बेंस क्रिएट हो चुका है, तो इस दौरान यहाँ पर आर्टिकल 355 के तहत सेंट्रल गवर्नमेंट उस स्टेट में प्रोटेक्शन के लिए ये अपनी अपनी आर्म्ड फोर्सेस को तैनात कर सकती है। भले ही स्टेट चाहे मना करे, स्टेट कहे कि नहीं नहीं मुझे सेंटर की जरूरत नहीं है, अगर स्टेट मना भी करता लेकिन फिर भी यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकता है। ये बात आप सबको समझ में आ गई। अब दोस्तों यहाँ पे बात है स्टेट के ऑपोजिशन को लेकर। अब मान लो यहाँ पर जो एक राज्य सरकार है वो लगातार अपोज कर रही है, मना कर रही है, नहीं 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 आर्म फोर्सेस को मत लेकर आओ, है ना, यहाँ पर मत लगाओ। तो यहाँ पर क्या है, इसके लिए पहले क्या करना होगा, जब ऐसी कोई सिचुएशन बनेगी तो सही तरीका यह है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को पहले कुछ डायरेक्टिव्स इशू करने होंगे आर्टिकल 355 के तहत। हमारी राज्य सरकारों को भैया कुछ डायरेक्शन देनी होंगी, भैया ये है, आप इस चीज़ को फॉलो करो तो हम अपनी जो फोर्सेस है वो नहीं लगाएंगे, बस अपने राज्य में शांति बना लो। और इस पर्टिकुलर इवेंट में मान लो जो हमने डायरेक्शंस दिए, जो केंद्र सरकार ने डायरेक्शंस दिए वो स्टेट ने नहीं माने, स्टेट ने उसको फॉलो नहीं करे, तो अगेन फिर से तो केंद्र सरकार के पास में और पावर्स बढ़ जाएंगी और केंद्र सरकार सीधा एक्शन लेकर वहां पे प्रेसिडेंट रूल, राष्ट्रपति का शासन लगा सकते हैं आर्टिकल 356 के तहत। ठीक है, तो ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल पॉइंट ऑफ व्यू है regarding deployment of armed forces in states. Matter आपको समझ में आया दोस्तों क्या चल रहा है? अब आते हैं थोड़ा सा प्रीलिम्स के लिए फैक्चुअल डेटा पर। अभी जो डिस्कशन किया ये हमने मेंस के लिए लॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कवरेज किया। अब बात करते हैं बीएसएफ की। तो जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है इसको बनाया गया था 1965 में, जो इंडिया पाकिस्तान का वॉर हुआ उसके बाद। और जैसे यहाँ पे आपने सीएपीएफ के बारे में सुना होगा, यानी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स, तो सीएपीएफ के अंडर में ही हमारा बीएसएफ आता है। सीएपीएफ के अंदर में टोटल सेवन फोर्सेस हैं, जिसमें से एक हमारा बीएसएफ भी है। ठीक है, और ये सारे के सारे फोर्सेस जो हैं ये सब किसके कंट्रोल में आते हैं, ध्यान रखना, ये सब किसके कंट्रोल में आते हैं, ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के कंट्रोल में। ध्यान रखना, फिर से बोल रहा हूँ, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के कंट्रोल में। रीजन क्या है अभी थोड़ी देर में आपको पता चल जाएगा। ठीक है, ये ध्यान रखना। चलो आगे आते हैं। अच्छा, तो सात फोर्सेस आती हैं सीएपीएफ के तहत। एक तो हो गई बीएसएफ, बाकी बाकी की बात करेंगे तो वहाँ उसमें आता है Assam Rifles, Indo Tibetan border police force हो गया, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स हो गया, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स हो गया, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स हो गया और सशस्त्र सीमा बल हो गया। ठीक है, तो ये जो बीएसएफ के फोर्सेस है दोस्तों, ये जो जवान है हमारे 2.65 लाख फोर्स जो है ये हमने पाकिस्तान और बांग्लादेश के बॉर्डर्स पर तैनात कर रखी है।
स्पेशली जो बॉर्डर है इंडिया पाकिस्तान का, इंडिया बांग्लादेश का बॉर्डर, उस पर तैनात कर रखी है ताकि जो नक्सल ऑपरेशंस वगैरह हैं, है ना, एंड एंटी नक्सल ऑपरेशंस जो है नक्सलवाद को ख़त्म करने के लिए वो सब स्टार्ट किया जा सके, वो सब चलाए जा सकें। साथ ही साथ में बीएसएफ जो है सर क्रीक पर भी डिफेंडिंग वे में है, सुंदरबन डेल्टा पर भी यहाँ पर तैनात है, ठीक है, अपने देश की सुरक्षा करने के लिए बॉर्डर्स पर यह तैनात हैं। और साथ ही साथ में दोस्तों ये जो यूनाइटेड नेशन का पीस कीपिंग मिशन है ना, उस पीस कीपिंग मिशन में बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का भी एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन जाता है, जहाँ पे दुनिया भर में हम शांति बनाने के लिए जहाँ जहाँ पर दंगे होते हैं वहाँ पर प्रोटेक्शन देने के लिए यहाँ पर भेजते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन UPSC का 2008 का क्वेश्चन इंटरेस्टिंग। अभी मैंने बोला था ना भाई बार कि भाई इसको ध्यान रखना, क्यों? क्योंकि ये सवाल यहाँ से बन चुका है। सवाल क्या है? Department of border management is a department of which one of the following union ministries. Border के जब मैनेजमेंट की बात हो रही है तो अभी हम बीएसएफ की बात कर रहे थे, वही बॉर्डर मैनेजमेंट को लेकर बात कर रहे थे। तो ये जो डिपार्टमेंट है ये कौन से मंत्रालय के अंदर में आता है? तो कौन सा मंत्रालय है? यह है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। अभी डिस्कशन किया था नहीं किया था? तो देखो यहां से भी सवाल डायरेक्टली आ चुका है। चलें आगे आए नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल एक और बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल, इंडिया के बूमिंग टॉय एक्सपोर्ट्स के बारे में डिस्कशन किया गया है। यहाँ पे जो ये एडिटोरियल है ये बात करता है कि इंडिया ने जो खिलौने हैं, एक समय था जहां पर इंडिया के खिलौनों की कोई बात नहीं करता था, बट अगर हम शॉर्ट स्टोरी में देखें तो इंडिया का जो टॉय इंडस्ट्री है ये 2020-21 से तेज़ी से ग्रो किया है। कहीं ना कहीं हमें यहाँ पर एक झलक नजर आ रही है कि इंडिया एक एक्सपोर्टर हब बन सकता है आने वाले समय पर। अभी जो चाइना ने मार्केट कैप्चर कर रखा है वो कहीं ना कहीं इंडिया भी गेन कर सकता है, भारत में भी ताकत है, क्योंकि इंडिया खिलौनों के एक्सपोर्ट के मामले में एक एक्सपोर्टर बन चुका है। पिछले तीन सालों में जो टॉय का एक्सपोर्ट्स है वो दोस्तों यहाँ पर आप कह सकते हो बढ़ चुका है 61% तक। और जो इंपोर्ट है, क्योंकि पहले हम क्या करते थे, इन खिलौनों को अलग-अलग देशों से मंगाते थे अपने देश में, वो इंपोर्ट 70% से कम हुआ। लेकिन अभी भी इतना कुछ करने के बावजूद भी हम चाइना से बहुत पीछे हैं। भारत की निर्भरता चाइना पे अभी भी बरकरार है। अभी भी हम चाइना से 200 गुना पीछे हैं। आप तो इमेजिन करो चाइना टॉय इंडस्ट्री के मामले में कितना बड़ा मार्केट कैप्चर कर चुका है। तो ज़रा सा यहाँ पर थोड़ा स्टेटस डिस्कस कर लेते हैं, स्थिति जान लेते हैं भारत के टॉय इंडस्ट्री के बारे में। इंडिया की जो टॉय इंडस्ट्री है बहुत छोटी सी इंडस्ट्री है, ठीक है। हम बहुत छोटा सा शेयर आज भी शेयर कर रहे हैं, कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं, लेकिन वो छोटा सा है। अब धीरे धीरे यहाँ पर इंडस्ट्री ग्रो कर रही है। 2015-16 में जो इंडस्ट्री है इसमें 15,000 कंपनियां, वो सॉरी एंटरप्राइजेस, हाँ कंपनियां कह सकते हो, वो हुआ करती थी, इंडस्ट्रीज हुआ करती थी, जो कि टॉयज़ प्रोड्यूस करती थी। लगभग उन्होंने उस समय पर टॉय प्रोड्यूस किया था 1688 करोड़ रुपए का, 1688 करोड़ रुपीस का, और 35,000 वर्कर्स जो इस इंडस्ट्री में काम कर रहे थे। लेकिन अब क्या है, सिचुएशन इंप्रूव हो चुकी है, एंटरप्राइजेस बढ़ चुके हैं, वर्कर्स इंप्रूव हो चुके हैं, और अब ज़्यादा अमाउंट कमा कर दे रहा है ये इंडस्ट्री हमारे देश को।
समझ गए? अब जो इंपोर्ट्स है वो इंपोर्ट्स जो पहले बहुत ज़्यादा हुआ करते दोस्तों, वो इंपोर्ट्स अब बहुत कम हो चुके हैं। लेकिन हमें, जैसे मैंने बोला, बहुत कुछ करने की आवश्यकता है, क्योंकि इंडिया का टारगेट है कि जो भारत का टॉय इंडस्ट्री है 2024-25 तक कम से कम 2 बिलियन डॉलर्स तक जाना चाहिए। लेकिन उस 2 बिलियन डॉलर तक जाने में कुछ दिक्कतें भी हैं, उन दिक्कतों को हमें सॉल्व भी करना होगा। अभी के लिए हमने थोड़ा सा ग्रोथ फेस किया, ये हमने डिस्कस कर लिया। लेकिन दोस्तों पता है आपको कि इस टॉय इंडस्ट्री का, क्योंकि हम ऐसा भी क्वेश्चन आएगा ना, हम क्यों इतना फोकस कर रहे हैं इस इंडस्ट्री पे, फालतू की चीज़ पर, किसी और चीज़ पर फोकस कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। टॉय इंडस्ट्री का इंपॉर्टेंस किसी भी देश के लिए बहुत ज़रूरी है। पहला, बच्चे के डेवलपमेंट के लिए काफ़ी खिलौने होते हैं जहाँ पे बच्चे का दिमागी विकास, physical development, social emotional developments होते हैं। दूसरा, एंटरटेनमेंट एंड रिक्रिएशन, टॉय से यहाँ पर रिलैक्सेशन, इमेजिनेटिव प्ले, ये सारी की सारे सपोर्ट मिलते हैं। एजुकेशन, लर्निंग, टॉय से यहाँ पर बच्चे के अंदर क्यूरोसिटी डेवलप होगी, है ना। आजकल कह सकते हो एजुकेट किया जा सकता है लोगों को। इकोनॉमिक इम्पैक्ट है, बिजनेस है, ऑब्वियस सी बात है, पूरा का पूरा ये है, जिससे रेवेन्यूज, जॉब्स, ये सारी चीज़ें यहाँ पर जनरेट होंगी, नए नए इनोवेशन हो सकेंगे, कल्चरल इन्फ्लुएंस बढ़ सकेगा। ये सब इंपॉर्टेंस है टॉय इंडस्ट्री का। तो सरकार ने कई सारे कदम उठाए टॉय इंडस्ट्री को सपोर्ट करने के लिए, जो कि बहुत अच्छा किया। स्टार्टअप्स को प्रमोट किया, इंपोर्ट जो ड्यूटी होती है, यानी विदेशों से जो हम खिलौने मंगाते थे अपने देश में, उसके ऊपर में चार्जेस लगाए, जिस वजह से वो खिलौने महंगे हो गए और हमारे देश की जो टॉय इंडस्ट्री है वो ग्रो करने लगी, है ना। क्वालिटी सर्टिफिकेशंस को इंपॉर्टेंट तरीके से हमने कंपलसरी कर दिया। नेशनल एक्शन प्लान लेकर आए हम टॉयज़ के लिए। तो इस प्रकार से बहुत सारे इनिशिएटिव्स उठाए गए। लेकिन बात यहाँ पर यह है कि भारत के इस टॉय इंडस्ट्री के सामने अभी भी ढेर सारी चुनौतियां खड़ी हुई हैं। सबसे पहली चुनौती है दोस्तों foreign dependence for sourcing raw materials. Indian manufacturers जो हैं, ठीक है, अगर आप देखोगे तो अभी भी हम जो बहुत सारा रॉ मटेरियल है, क्योंकि खिलौना ऐसा थोड़ी ना है बन जाएगा, इसके पीछे बहुत सारा कच्चा माल लगता है, और वो जो रॉ मटेरियल है दोस्तों उसको हम इंपोर्ट कर रहे हैं अभी भी साउथ कोरिया से, जापान से, इन खिलौनों को बनाने के लिए। दूसरा जो चैलेंज है वो है लैक ऑफ टेक्नोलॉजी। अब लैक ऑफ टेक्नोलॉजी की जब हम लोग बात करते हैं तो ज़्यादातर अगर आप देखोगे जो डोमेस्टिक टॉय मैन्युफैक्चरर्स हैं, हमारे देश में खिलौने जो बनाने वाली कंपनियां हैं, वो जो टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रही हैं वो बहुत ही ज़्यादा आउटडेटेड है। बहुत पुरानी टेक्नोलॉजी, बहुत पुरानी मशीनरीज का यूज़ कर रहे हैं, जिसके चक्कर में टॉयज़ की जो क्वालिटी है या उसमें कोई अपग्रेडेशन है वो नहीं हो पा रहा है। फिर बात आती है हाई टैक्स रेट्स की, ठीक है, एक और चैलेंज है हाई टैक्स रेट, यानी हाई जीएसटी रेट्स की हम बात कर रहे हैं, क्योंकि खिलौनों के ऊपर में जीएसटी रेट आज के समय पर थोड़ा ज़्यादा है। ये भी हमारे इंडस्ट्री के लिए बहुत बड़ा चैलेंजिंग पोर्शन है। प्रेजेंट समय पर जो जीएसटी रेट है इलेक्ट्रॉनिक टॉयज़ के ऊपर वो 18% है। लग्जरियस आइटम पर ये 18% का जीएसटी लगता है, और जो नॉन इलेक्ट्रॉनिक टॉयज उस पर 12% जीएसटी है।
एक और प्रॉब्लम जो देश में है वो है लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर। बहुत बेकार इंफ्रास्ट्रक्चर होना या proper end to end manufacturing facilities एक जगह पर प्रेजेंट ना होना, इस वजह से भी दोस्तों यहाँ पर हमारे इस टॉय इंडस्ट्री को ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिल पा रहा है। ये भी एक चैलेंज है। फिर बात आती है चीप ऑल्टरनेटिव्स। अगर आप देखोगे तो हमारे देश में जो टॉयज़ बन भी रहे हैं, थोड़े बनाए, थोड़े एक्सपेंसिव हैं, बिक रहे हैं, लेकिन यहाँ पर चाइना से बहुत सस्ते दाम में जो टॉयज़ है वो इंडिया में आते हैं, सस्ते बिकते हैं, तो कहीं ना कहीं वो ऑल्टरनेटिव अवेलेबल है। तो इंडिया के जो टॉयज़ है लोग उसको क्यों प्रेफर करेंगे जब उनको सस्ते दाम में दूसरे टॉयज़ मिल रहे हैं। तो इससे भी कहीं ना कहीं जो हमारी डोमेस्टिक टॉय मैन्युफैक्चरिंग है वो कहीं ना कहीं बुरी तरह से अफेक्ट होती हुई नजर आती है। तो ये था पर्टिकुलर आर्टिकल जिसको आपने ध्यान में रखना है। ना दोस्तों आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अब ये क्वेश्चन मैं आपको इसलिए नहीं दे रहा हूँ क्योंकि इस क्वेश्चन को आप ऑलरेडी अटेम्प्ट कर चुके हो, कुछ नया ट्राई करेंगे। अभी आपको एक नया क्वेश्चन दूंगा। यहाँ पे जो हमारे राइटर है वो बात करता है need to overhaul a semiconductor scheme. ठीक है, ये जो आपको सेमीकंडक्टर्स है इसका इंपॉर्टेंस आपको पता है दोस्तों, सेमीकंडक्टर्स का क्या है। राइटर यहाँ पर ये बोलते हैं कि हमें semiconductor design link incentive scheme की जरूरत है ताकि सेमीकंडक्टर का जो डिजाइन है दोस्तों उसका उसको तैयार किया जाए, उसके बदले में गवर्नमेंट यहाँ पर इंसेंटिव्स प्रोवाइड करवाए। क्योंकि हम डिजाइन इंसेंटिव जो डिजाइन लिंक्ड स्कीम है उसको हमने शुरू तो किया लेकिन उसको लागू करना भूल गए, बस खाली हमने नाम के नाम के लिए स्टार्ट कर दिया। बाकी दोस्तों जो हमारा टारगेट है उससे हम बहुत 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 पीछे हैं। तो यही यहाँ पर एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम राइटर मेंशन करते हैं। क्या है सेमीकंडक्टर का मामला, क्या होते हैं सेमीकंडक्टर चिप्स, क्यों हम इनको इतना वैल्यू दे रहे हैं आज के समय पर। तो दोस्तों सेमीकंडक्टर्स वो मटेरियल हैं जो कि कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच में आते हैं। कहोगे ये क्या था दोस्तों, कंडक्टर और एक होता है इंसुलेटर, इनके बीच में आता है सेमीकंडक्टर। कंडक्टर वो मटेरियल होता है जिसमें करंट आराम से फ्लो हो सके एक एंड से दूसरे एंड तक। सिंपल सा एग्जांपल है कॉपर। कॉपर वायर में अगर आप करंट फ्लो करवाओगे तो इधर से उधर आराम से फ्लो हो सकता है, यानी कि यहां पर इलेक्ट्रॉन्स फ्रीली फ्लो हो जाते हैं। तो ये तो हो गया कंडक्टर। एक होते हैं इंसुलेटर। इंसुलेटर में वो मटेरियल होता है जहां पे करंट फ्लो नहीं हो सकता। For example mica, paper, rubber, है ना, देखते होंगे रबर की चप्पल पहनते हो जब भी यहाँ पर आप इलेक्ट्रिक का कोई भी काम कर रहे होते हैं। रीजन क्या है? क्योंकि उसमें उससे करंट नहीं लगेगा, वो ब्लॉक कर देगा करंट के एक्सेस को। तो दोस्तों यहाँ पर भी एक ये भी चीज़ होती है। तो इंसुलेटर क्या है? जिसमें करंट बिल्कुल फ्लो नहीं फ्लो नहीं होता। कंडक्टर करंट खतरनाक फ्लो होता है, यानी जो इलेक्ट्रिक करंट को इजीली कंडक्ट कर सके वो हमारा कंडक्टर है, और जो इलेक्ट्रिक करंट को कंडक्ट ही ना कर सके वो इंसुलेटर है। इनके बीच में जो आता है वो है सेमीकंडक्टर। अब ये क्या चीज़ है? सेमीकंडक्टर एक ऐसा मटेरियल होता है जिसमें इलेक्ट्रिक करंट फ्लो तो होता है लेकिन उस करंट को हम कंट्रोल कर लेते हैं। एक साइड से फ्लो होता है, अपने हिसाब से यहां पर उसमें उस करंट को चलवाते हैं। इसका एग्जाम्पल है सिलिकॉन, जर्मेनियम, ये हो गए सेमीकंडक्टर्स। ठीक है, ज़्यादातर जो सेमीकंडक्टर बनते हैं वो सिलिकॉन से बनते हैं। सिलिकॉन रॉ फॉर्म में ऐसा इसको तैयार करके सेमीकंडक्टर बनाया जाता है।
समझ गए दोस्तों इस बात को, क्लियर हो गया? आगे आते हैं। अब जैसे मैं बात कर रहा था सेमीकंडक्टर के लिए रॉ मटेरियल और कौन-कौन से अवेलेबल है हमारे पास में। सिलिकॉन और जर्मेनियम का नाम तो आपने पढ़ ही लिया, उसके अलावा और भी कंपाउंड्स, उसके अलावा गैलियम, आर्सेनाइट, कैडमियम, सेलेनाइट, ये सारी चीज़ें दोस्तों सेमीकंडक्टर बनाने में हेल्प की जाती हैं, सेमीकंडक्टर के रॉ मटेरियल्स हैं। और इनसे क्या बनाई जाती है, सेमीकंडक्टर चिप बनाई जाती है। और वो सेमीकंडक्टर आज के समय पर हर जगह पर यूज़ किया जाता है। इवन आप भी, आपके सामने मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, पास में कोई और इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स है, हर चीज़ में सेमीकंडक्टर चिप का यूज़ होता है। मेडिकल डिवाइसेस, ईसीजी मशीन, सब में सेमीकंडक्टर डिवाइसेस का यूज़ होता है दोस्तों। तो ये तो सेमीकंडक्टर का इंपॉर्टेंस हो गया। सवाल यह है, इंडिया सेमीकंडक्टर मार्केट में कहां पर स्टैंड करता है? आज भी भारत सभी सेमीकंडक्टर चिप्स को इंपोर्ट कर रहा है। हमारा मेन टारगेट है कि 2025 तक हम इस मार्केट को 100 बिलियन डॉलर तक पहुंचाएं। सॉरी, इंपोर्ट का <laughs> सॉरी इंपोर्ट अभी हम कर रहे हैं और आने वाले समय पर इंपोर्ट और बढ़ता चले जाएगा, क्योंकि आज हम आज के मामले में सेमीकंडक्टर पर ज़्यादा फोकस कर नहीं रहे हैं। अभी हाल ही से कुछ कदम उठाने शुरू किए हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारी केंद्र सरकार ने अभी छिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए 2021 में अलोकेट किए थे ताकि सेमीकंडक्टर्स की मैन्युफैक्चरिंग प्रॉपरली हो सके। इतना ही नहीं दोस्तों, अभी हम लोग बात कर रहे थे कि डिज़ाइन स्कीम्स को लेकर, जो डिज़ाइन कंपनीज हैं, ठीक है, उनको भी यहाँ पर हम डिज़ाइन करने, इन चिप्स को डिज़ाइन करने के लिए इंसेंटिव्स लेकर आए थे, जिसको हम डीएलआई स्कीम बोलते हैं, design linked incentive scheme. PLI scheme, production linked incentive scheme, वो भी स्टार्ट किया गया। 2021 में भारत सरकार ने 10 बिलियन डॉलर का यहाँ पर पीएलआई स्कीम स्टार्ट किया कि भैया ये जो कंपनियां हैं ये सेमीकंडक्टर चिप बनाएंगे, इसके बदले में इनको इंसेंटिव मिलेगा, ताकि सेमीकंडक्टर चिप की मैन्युफैक्चरिंग को हम यहाँ पर अपने देश में ग्रो कर सकें। क्योंकि आज हम लोग ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग नहीं करते, केवल और केवल इंपोर्ट करते हैं। सेमीकंडक्टर की जब बात की जाती है ना दोस्तों, दुनिया में केवल कुछ ही कंट्रीज हैं जो सेमीकंडक्टर के मार्केट को पूरी तरह से लीड कर रही हैं, डोमिनेट कर रही हैं। और दुनिया में वो केवल पांच देश आपको देखने को मिलेंगे, वो है Taiwan, South Korea, Japan, US और चाइना। और इन पांचों देशों में से भी जो सबसे टॉप पर है, सबसे स्ट्रांग है, वो है ताइवान और साउथ कोरिया। दुनिया में सेमीकंडक्टर चिप की जितनी ज़रूरत है, 80% ज़रूरत ताइवान साउथ कोरिया मिलकर पूरा कर रहे हैं। दुनिया का सबसे बड़ा चिप मेकर कौन सा है, तो वो है, उसका हेडक्वार्टर ताइवान के अंदर में है, जिसका नाम है टीएसएमसी, जिसका नाम आप ध्यान में रखना होगा आपको। 2021 में हमारी मिनिस्ट्री ने एक और डिजाइन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम को स्टार्ट किया था कि भैया एटलीस्ट 20 डोमेस्टिक कंपनीज ऐसी होंगी जिनको हम लोग सेमीकंडक्टर डिजाइन के मामले में लेकर आएंगे और उनको यहाँ पर सपोर्ट करेंगे। बट ऐसा कुछ भी आज के समय पर नहीं हो रहा है। जो स्टार्टिंग में प्रॉमिस किए गए थे वो अच्छी तरीके से इंप्लीमेंट नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि हमें ये करना ज़रूरी है, क्योंकि इंडिया का खुद का जो सेमीकंडक्टर का कंजम्पशन है दोस्तों, वो 2026 तक 80 बिलियन डॉलर को क्रॉस करने वाला है और 2030 तक 110 बिलियन डॉलर को। और इतना अमाउंट अगर केवल हमें पे करना है, पे करके यहाँ पर सेमीकंडक्टर एक्सपोर्ट करना है तो सॉरी इंपोर्ट करना है तो वो सही बात नहीं है। तो हमें कहीं ना कहीं सेमीकंडक्टर के मामले में खुद से भी बहुत कुछ करने की आवश्यकता है।
Now finally आज का मेंस का क्वेश्चन क्या बोलता है जरा वो देख लेते हैं। क्वेश्चन ये है, discuss the importance of semiconductor industry to the Indian economy. Bharat की इकोनॉमी के लिए सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री कितनी ज़रूरी है? क्या आप मानते हैं कि भारत की सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री जो है अपने फुल पोटेंशियल पर, पीक पर पहुंच चुकी है? अगर मानते हैं तो अपना रीज़न बताएं इसके लिए, और साथ ही साथ में ये भी बताएं कि सरकार ने क्या-क्या इनिशिएटिव उठाए हैं इंडिया के सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम को मजबूत करने के लिए। कहोगे अरे बाप रे, क्वेश्चन है या ऐसे है? नहीं, क्वेश्चन ही है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि आपने 250 शब्दों में इसको समेट के लिखना है, 15 मार्क का क्वेश्चन है, बहुत आराम से बहुत ब्यूटीफुल आंसर आप इसका लिख सकते हो। इतना इन्फॉर्मेशन आपके पास में अवेलेबल है। एक बार हिंदी में रीड कर देता हूं ताकि हिंदी माध्यम वाले एस्पिरेंट इसको बढ़िया से और अच्छे से समझ सकें। ठीक है, तो भारतीय अर्थव्यवस्था में सेमीकंडक्टर उद्योग के महत्व की विवेचना कीजिए। क्या आप मानते हैं कि भारत का सेमीकंडक्टर उद्योग अपनी पूरी क्षमता तक पहुंच गया है? उसके कारणों को स्पष्ट कीजिए अगर आप मानते हैं तो। इसके अलावा भारत के सेमीकंडक्टर पारिस्थितिकी तंत्र को मजबूत करने के लिए सरकार की हालिया पहलों पर प्रकाश डालें। 250 शब्दों में आंसर लिखने के बाद में कहां पर सबमिट करना है? टेलीग्राम पर जाना, वहां पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा, जहां पे ऑलरेडी 78,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर को लिखकर वहां पे सबमिट कर सकते हो। आंसर को सबमिट करने के साथ साथ एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। एक दूसरे के आंसर्स को चेक करोगे तो बहुत सारे फायदे होंगे, आपको अपनी गलतियां पता चलेंगी, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो उनको आप नोट डाउन कर सकते हो। नाउ एक और एडिटोरियल जहां पे रेड सी के क्राइसिस के बारे में डिस्कशन किया गया। अब दोस्तों रेड सी के क्राइसिस को लेकर कल ही मैंने ये पूरा का पूरा आर्टिकल आपके साथ में डिस्कस किया हुआ है, तो प्लीज प्लीज रिक्वेस्ट है, कल वाला वीडियो ओपन कीजिए The Hindu का, और उस वीडियो में एंड में चले जा रही है ये editorial same to same ditto, ये मैंने कल ही डिस्कस किया हुआ है, तो कोई ज़्यादा खास इन्फॉर्मेशन यहाँ पे हमारे लिए अवेलेबल नहीं है। और कल ही आपने ये मेंस का जो क्वेश्चन है वो भी अटेम्प्ट किया था। नाउ आते हैं प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन था 2012 का कि द नागरा, द्राविडा और वेसरा, ये तीनों चीज़ें क्या हैं? तो दोस्तों नगारा आपको पता ना, कई बार आपको पढ़-, पढ़ाया गया है, ये एक टेम्पल आर्किटेक्चर है, टेम्पल आर्किटेक्चर का स्टाइल है। वैसे ये तीनों के तीनों हमारे styles of Indian temple architecture हैं, that is why option number C is the correct answer. Now मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।